राम के वनमार राम नहीं जाए ये पेड़ पसा दे राम चंद से तुने क्या की बाते ये पेड़ पसा दे राम चंद से तुने क्या की बाते क्या तेरी चाया के नीचे सिताने काटी राते हरे तूटी मन की अग्स राण नहीं जाए ओमे राम के वनमार राण नहीं जाए ए बत्तर बतला दे तूमें क्या राम चंद चूमा था ए बत्तर बतला दे तूमें क्या राम चंद चूमा था है तूटी मन की अग्स राण नहीं जाए ओमें राम के वनमार राण नहीं जाए हुआ लो बोट रोट इन पर बोट इन अब बोल बोट बोर बोट बोर इन तेरा, तेरा, तेरा निजी निजी समाजु, समाजु बनाई गुहु गाव तही जो हारे जाई देखी सुभट सब लायक जाने लेले लाव सकल मनिवा दीख निशाद नात बर टोलू करहु बजाऊ जो जाऊ ढोलू इतना कहत चिप भई बाए कहु सबुन अहां खेत सुहाए कहु सबुन अहां खेत सुहाए दीखी निशाद नात बर टोलू महराज महराज बरे जी सेना लेकर वन में आ रहे हैं मैं समझता हूँ कि उनके मन में अवश्य ही कोई खोट है तुम चिंता ना करो मुझे पूरा विश्वास है कि शीराम को जीतने वाले अभी तक कोई पैदा नहीं हुआ तुम सब सावधान हो जाओ सब खाटों को रोक दो मैं भरत से लोहा लूँगा जीते जी उन्हें कंगा पाथ कभी नहीं करने दूँगा मेरे सेव को लडाई का धोसा बजाओ और भरत से युद करने के लिए तयार हो जाओ परत तो मेरा शवर्वी कह रहा है कि भरत जी से लडाई नहीं होगी मेरे विचा से भरत जी श्री राम से विलने आ रहे है साथियों ये ठीक है रहे है जूकि जल्दी से कारे करने वाले मूर्ख लोग हमेशा पच्ताते है अतह भरत जी की परिक्षा लिए बिना उन से युद करना अनुचित है इसलिए मैं पहले भरत जी से मिलूँगा पुत्र भरत ये श्री राग की वित्र है जो आपकी शरण में है हे निशाद जी आप धन्ने है जो आपने प्रभु के दर्शन किये है हे निशाद राज जी आप मुझे बताईए प्रभु ने आपके पास कैसे निवास किया हे भरत जी प्रभु राम माता जानकी और लक्ष्मन शहीद शिंग्वेरपुर पथारे परंतु उन्हें नोने नगर में प्रवेश नहीं किया यही पत्थर की शिलाओं पर घास के बिछोने पर विश्राम किया और यही से जटा बनाकर गंगा पार चले गए भाई निशाद राज जी यह पत्थर की शिलाओं घास का बिछोना यह विरिक्ष सब मेरे पूजनिये हैं हे भाई निशाद राज जी आप शीग्रे ही मुझे भाईया राम के पास ले चलिए आईए आईए चलिए माराज चलिए और इस प्रकार प्रभू के पास भरजी चल पड़े उधर माता सीता ने द्रश देखा सुपन देखा मुहाराम रजनी अब से साथ जागे सीये सपन अस देखा सहित समाज मलत जन आए नात भीयोग ताब तन ताए नात भीयोग ताब तन ताए हे नात आज प्रातर काल ही मैंने स्वपन देखा कि भरजी सब समाज सहित यहां आए हे प्रभू हे प्रभू भरची जत्रोंगे सेवा सहित यहां पधार रहे हैं बिन मूचे कचु कहां बोसाई सेव को समेन धीठी धीठाई तुम सर्वग सिरो मनी स्वामी आपन समाज कहो अनुगामी हे स्वामी आपके बिना पूछे ही मैं कुछ कहता हूँ सेवक समय पर डिठाई करने से धीठ नहीं समझा जाता हे स्वामी आप सर्वग्यों में शिरो मरी हैं मैं सेवक अपने समझ की बात कहता हूँ हे भाई भाई शीग्र आग्या दो भाई को आप समझूंगा मैं अन्याय न्याय पर चड़ता है ये कैसे होने दूगा मैं हे नात रोपते रहे सदा पर आज रोपना नहीं मुझे सोगंद आपको है मेरी उस समय टोकना नहीं मुझे यदि पुत्र सुमित्रा का हूँ मैं तो उसका कर्व मिटा दूँगा श्री राम दुहाई पृत्वी पर शण भर में उसे सुला दूँगा हे लक्ष्मन भरत जैसा भाई नहीं ब्रह्मा विश्नु का पत पाकर भी भरत को मद नहीं हो सकता भाई कैसा भाई भाई तब था जब निर्मल था है आस्तीर का स्थापर जो कभी भुजाओं का बल था उससे कुछ बैर नहीं जगडा है उसके बुरे विचारों से विश्माले दाप तोड़ते तो कुछ खौफ नहीं फूकारों से सेवक का तो है धर्म यही निद्धत पर रहना सेवा में स्वामी पर संतट आये तो निचावर होना सेवा में इसलिए हाथ में धनवा है, धनवा पर बान चड़ रहा है, शत्रो शत्रो सबल जाओ, लक्षमन का क्रोध बढ़ रहा है, पृत्वी हो चाहे खंड खंड, विन्या चल तिल तिल हो जाए, तूफान समुद्र से उठकर, अंबर से चाहे टकराए, शंकर भी आकर मदद करे, तो शंकर की ही साची है, रन में उसको संधारूंगा, जो रगुराई का बेरी है, बहुत सवधास। लक्षमन, मैं तुम्हें रोकता नहीं, पहले तो ऐसा हो भी नहीं सकता, कि भरत इतना गिर जाए, यदि मान लो, तुम्हारी बात सत्य है, तो क्या तुम इतनी बड़ी सेना आचे लडशोगोगे, हाँ भया, लड़ सकता हूँ, अपनी तो कुम कह चुके, अब मेरी सुन लो नाथ, जब तलक भरत था धर्मवान, तब तक हम दमाना सकते थे, मैं तो क्या, सो लक्षमन भी लड़ने में हलाना सकते थे, पर आज धर्मी हुआ वही, दलबल सारा धर्म का है, इसलिए धर्म का एक बार उन सब का वद कर सकता है, बस, बस समाधान हो गया नाथ, अब आग्या दो दिल मचल रहा, अब माने चत्रिय काल हूँ, भीतर ही भीतर उबल रहा, या तो यह बार्ण शत्रों का संघारबार हो जाएगा, या आर्दास का सेवा में बलिदान बल हो जाएगा, भीया राव, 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 प्रभू, मुझे अपने हिदे से मत लगाईए, मुझसे बड़ा अपराद हुआ है, मैं बड़ा धम हूँ, शान्त हो जाओ तार, इसमें तुम्हारा कोई दो बना है नहीं भाईया नीच बुद्धी वाली केकई ने बड़ी कुटलता की जवाब को वनों में भेज दिया भलत मेरी माता के लिए ऐसे अप्शब्ध तुम्हारे मुझे उचित नहीं लगते प्रणाम भाईया नहीं लक्षमार मैं प्रणाम के योगे नहीं हूँ मुझे शमा कर दे भाईया मुझे शमा कर दे मेरे मन में आपके लिए दोश आ गया था मैंने आपके लिए धरुष पर बार चला लिया था भईया वो बार चलाया क्यों नहीं लक्षमेन चलाया क्यों नहीं मुझ फापी का उधार हो जाता कहो भरत अयोध्या में सब कुशलतो है पिता जी सभी मात आएं गुरुदेव सब कुशलतो है भाईया आपके वन जाने के पस्चार पिता जी ने आपके व्योग में प्राण त्याग दिये क्या कहा पिता जी नहीं रहे हाँ अधार भाईया आपसे मिलने के लिए गुरुदे सभी माता है आरे सुमन और सभी प्रजाजन यहां आए है गुरुदेव प्रणाम आयुश्मान हो गुरुदेव मैं पिता जी को आपको सौ कराया था मेरे पिता श्री कहा है बेटा राम आवागमन संसार का अडल नियम इस संसार में जो आता है उसे एक ना एक दिन जाना ही पड़ता है इसलिए शोक का त्याग कर दिवंगत आत्मा के लिए पुत्र के कर्तव्य का पालन करो मित्यो प्राग पिता को सद्गती में पहुंचाना ही पुत्र का कर्तव्य है इसलिए पवित्र मतलाकनी में पिता के लिए तरबन करो जुआ अग्या गुरुदेव पिता श्री आप जिस लोग में भी है मेरा प्रणाप स्विकार करें पुत्रला पहले भरत की विने सुनिया हे रगुनंदन रगुकुल भूशन रगुपती रगुनायक रगुराई छोटे आरच सर्नागत की गहिये ये बाह बड़े भाई माता से जो अन्याय हुआ उसका है पस्चताप उन्हें खाए जाता है दिन पर धिन वैपाप और संताप उन्हें अब उनके जन सुधरने का सादन यदी कुछ हो सकता है तो वो ये है करुणा निधी का करुणा जल्मल धो सकता है सीता माता सो मित्र सहित अवद का राज करे मैं और शत्रुगन बगले में बन में रहने का काज करे पर यह अनर्थ पर है अनर्थ बेमौत अयोध्या मरती है करनी है राजा रानी की फल उसका प्रजा भोगती है जैसे भी हो लोट ये अवद है इतनी टेर भिखाई की ठाकुर जी के मंदिर तक ही होती है दौर पुझारी की भरत तुमने जो संदेश कहा है वह बड़ा ही संदर है पलंतु हम तो माता पिता की आग्या मान कर बनों में आए हैं और फिर मैं शमा करूं किसको मा को मा तो स्वैम मिश्क लंकिनी है हम चारों ही पुत्रों की वो जगदंबा जगजन्नी है और फिर वनवास तो हमें अच्छे मार्ट पर ले जा रहा है जेडिये प्राता के होते छोटा ना राज्ये कर सकता है यदी करता है तो है अधर्म ये धर्म शास्त्र की आग्या है जब बात धर्म अधर्म की है तो कर्म शीर क्या कर्म करे फिर आगव आग्या देते हो ये भाई भरत अधर्म करे मैं कभी न दूँगा आग्या ये है तुम पाप अनीती अधर्म करो उपदेश यही होगा मेरा सत कर्म करो सत धर्म करो पिता माता की आग्या पालन बेटे का धर्म कहाता है यदि वे आग्या त्यागी जाए तो भी अधर्म हो जाता है जब बात धर्म अधर्म की है तो कर्म शील क्या कर्म करे हे भाई तुम्हें यही प्रिय है यह भाई राम अधर्म करे गुरुदेव वशिष्ट श्री रगुनंदन के चड़नों में दूद का प्रणाम सुईकार हो मैं मिथलेश्वर महराज जनक जी का सेवक हो महराज को यहां के सारे समचार ग्यात हो गए है अब वो महराणी सहित मंदाखनी के तड़ पर पहुच गए है मुझे पूर्व सूचना के लिए आपके पास भेजा है मिथलेश्वर आ रहे हैं यह तो बड़े हर्श का विशे है पुत्र राम, लक्षमण, भारत, शत्रगण, चारों भाई, जाईए और महराज को आदर पूरोग ले आईए जोड़ा ग्या गुरुदेव भाई सचिव गुरु खुबे चन साथा आगे गवर्णू की मेरा गुनाथा गिरु बरुदीक जनक पत्जवाई करिप्रना मुदत जाग उतवाई करिप्रना मुदत जिर्ट्या के मुदत जाग उतवाई प्रणाव महराज आयुष्मान भवा पुत्रों गुरु देव वशिष्ट को सादर पढ़ाम आये मितलेश्वर आयुष्मान भवा गुरु देव महराज दश्रत के स्वर्गवास से अयुध्या के साथ साथ सारी मितला भी शोक में डूबी हुई पुत्र राम लक्ष्मन भरत शत्रुगन मुझे दूतों से सारे समचार ग्यात हो गए हैं पुत्र राम तुम धन्य हो जो तुमने पिता के वचनों का पालन करने के लिए चोदा वर्षों तक बनु में आने का निर्णे लिया पुत्र भरत तुम्हारा भ्रात्र प्रेम सदा अमर रहेगा मितलेश्वत अब आप आ गए हैं हमें पूरी आशा है कि आप पूरी स्थिती समाल लेंगे भरत का भ्रात प्रेम श्री राम का धर्म पालन देखकर हमारा विवेक ज्यान सब खो गया है हम स्वैम नहीं समझ पा रहे हैं कि हम क्या करें दौनों भाई अपने अपने निष्टे पर अटल हैं गुरुदेव आप जैसे ज्यानी ठ्यानी विवेक शील विशी के होते हुए मेरे जैसा साधारान प्रानी इस चटिल समस्या को कैसे सुल जा सकता महराज जनक आज अयोधिया का राज धर्म संकट में है ऐसे संकट में आपका आग्मन धर्म सूचक है राम की मर्यादा और भदर्त का प्रेम इसमें जीत किसकी होगी या निर्ने आपको करना है आप दौनों परिवारों में श्रेष्ट हैं महराज आप मेरे पिता तूले नहीं आप मेरे धर्म की रक्षा करेंगे जो आगया आप मुझे देंगे मैं पुत्र रूप में उसका पालन करूँगा आप राजा भी हैं और रिशी भी हे धर्म पिता मैं श्री राम के राज्य अभिशे की सभी वस्त्वे अपने साथ लेकर आया हूँ मेरा इस समय क्या करतावे है यदी मियाए मेरे पक्ष में है तो श्री राम के राज्य अभिशे की आगया आप मुझे यहीं देंगे महराज मैं अपना धर्म अपना भ्रात रुपे आपकी आगया के आधी करता हूँ श्री राम श्री भरत आप दोनों में महान कौन है इसका निर्णे तो स्वेम भ्रमा भी नहीं कर सकते फिर मैं तो एक साधारण प्राणी है इस निर्णे के लिए मैं अपने आपको भगवान आशुतोष के चड़नों में अर्बण करता हूँ वो जैसा उचे समझे मुझे प्रेणा दे ओम नमा शिवाई ओम नमा शिवाई हे राम अपने धर्म के पति तुमारी द्रिड़ता देखकर आज स्वर के देवता भी नत्मस्तक है धर्म से बड़ा कुछ भी नहीं है परन्तु प्रेम किसी धर्म के बंधन को नहीं मानता प्रेम सबसे उपर हो वही प्रेम अपनी परकाश्ठा में जब भक्ती का रूप धारन कर लेता है तो भग्वान भी सब बंदन तोड़कर भक्त के आगे हाथ बानकर खड़े हो जाते